जय मसीह की मसीह परिवार, वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को हम फिर से स्वागत करते हैं और धन्यवाद देते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए, परमेश्वर के वचन से परमेश्वर के विषय में सीखने के लिए, क्योंकि यह बहुत जरूरी रहता है और हम जानते हैं और बहुत खुशी लगता है कि जब हम पादरी और हम आपके साथ में होकर, दो आप घर पर है लेकिन हम यहाँ से जब साथ में, हम जानते हैं कि आत्मा के साथ में हम साथ में है और परमेश्वर का वचन सीखते हैं। तो पिछले सप्ताह और इस सप्ताह एक ही विषय है जो हम भेंट या चढ़ावा या बलि के विषय में जो हम बातें करते हैं, किस प्रकार से परमेश्वर ने मूसा के द्वारा जो महायाजक थे, जो एरोन और उसके जो पुत्र थे, आ, बतलाया गया कि जो जो बलि है उसे किस प्रकार से चढ़ाना या जो भेंट है किस प्रकार से लेकर आना, जो तंबू था मेल मिलाप का तंबू उसमें लेकर आना। तो हमने पिछले सप्ताह देखा कि जो दो प्रकार का जो भेंट था, उसमें जो पहला जो भेंट था, जो प्रायश्चित का जो महान दिन था, जो साल में एक बार आता था, उसके विषय में हम लोग कुछ देखा। और फिर हमने ये भी बतलाया कि जो दूसरा भेंट जो था वो पांच तरह का जो भेंट था, और जो जिसके प्रति, जिसके विषय में हमने बतलाया था कि जो पहला था जो ओम बलि, अन्न बलि, मेल बलि, पाप और दोष बलि, और जो पांचवा था न, नदाब और अबीहू का पाप का जो बलि था, उसके जो पाप था उसके विषय में जो हमने बतलाया। तो आज हम शुरुआत करते हैं जो पहला बलि के विषय में हम लोग देखेंगे। और जो पहला जो था वो जो पहला जो भेंट था वो था ओम बलि, या अंग्रेजी में जो हम कहते हैं बेंट ऑफरिंग। तो हम चाहते हैं पादरी अगर आप लिविटिकस के किताब वन वन से नाइन तक पढ़े पहला आप।
यहोवा ने मूसा को बुलाकर मिलाप वाले तंबू में से उससे कहा, इस्राएलियों से कहे कि तुम में से यदि कोई मनुष्य यहोवा के लिए पशु का चढ़ावा चढ़ाए तो उसका बलि पशु गाय बैलों अथवा भेड़ बकरियों में से एक का हो। यदि वह गाय बैलों में से होम बलि करे तो निर्दोष नर मिलाप वाले तंबू के द्वार पर चढ़ाए कि यहोवा उसे ग्रहण करे। वह अपना हाथ होम बलि पशु के सिर पर रखे और वह उसके लिए प्रायश्चित करने को ग्रहण किया जाएगा। तब वह उस बछड़े को यहोवा के सामने बलि करे और हारून के पुत्र जो याजक हैं वे लहू को समीप ले जाकर उस वेदी के चारों ओर छिड़कें जो मिलाप वाले तंबू के द्वार पर है।
फिर वह होम बलि की खाल निकालकर उस पशु को टुकड़े टुकड़े करे। तब हारून याजक के पुत्र वेदी पर आग रखें और आग पर लकड़ी सजा कर रखें। और हारून के पुत्र जो याजक हैं वे सिर और चर्बी समेत पशु के टुकड़ों को उस लकड़ी पर जो वेदी की आग पर होगी सजा कर रखें और वह उस अंडियों और पैरों को जल से धोए। तब याजक सबको वेदी पर जलाए कि वह होम बलि यहोवा के लिए सुखदायक सुगंध वाला
बलि बलि ठहरे।
बलि ठहरे।
पादरी, यहाँ पर हम देखते हैं कि आपने जो पढ़ा था लिविटिकस वन और फोर में, और यहाँ पर कहता है जो ओम बलि के विषय में यह कहता है कि वह अपने हाथ हाथ ओम बलि पर सिर, उसके सिर पर रखे। यानी कि जो जो भेड़ा या जो गाय या जो लेकर आते थे, जो लोग थे, जो ओम बलि के, जो अपने पाप के लिए लेकर आते थे, तो उन लोगों को अपना जो हाथ है उसको उस बलि के ऊपर रखना था। ये चिन्ह देता था कि जब हाथ रखते थे वो ये चिन्ह दिखलाते थे कि जो मनुष्य का जो पाप है वो उस भेड़ भेड़ा पर या जो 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 भी बलि को लेकर आते, बकरे या जो भी थे, उसके ऊपर उस ये पाप उनके ऊपर जाते थे। और जो वहां पर आपने ये भी कहा कि जो निर्दोष, यानी कि वो जो निर्दोष थे, या हम अगर उसके सरल में बताएं तो वो धार्मिक थे, क्योंकि निर्दोष थे, उसका जो धार्मिकता है वो मनुष्य के ऊपर है। यानी कि हमारा पाप, मनुष्य का पाप उस पर जाएगा और उसका निर्दोष मेरे ऊपर आएगा। इसीलिए ओम बलि चढ़ाया जाता था, इसलिए उसके सिर पर हाथ रखा जाता था। तो मनुष्य क्या होता था कि उसके द्वारा वो जो पाप किया था वो पाप भेड़ा पर चल गया और वो गुने गुनाह से माफ हो गया, या जो गलती किया उससे माफी को प्राप्त करते थे, उसलिए हाथों पर। तो अगर आप लिविटिकस के किताब लिविटिकस सिक्स एट टू थर्टीन अगर आप पढ़ दें, फिर हम लोग लौटेंगे।
फिर यहोवा ने मूसा से कहा, हारून और उसके पुत्रों को आज्ञा देकर यह कहे कि होम बलि की व्यवस्था यह है। होम बलि ईंधन के ऊपर रात भर भोर तक वेदी पर पड़ा रहे और वेदी की अग्नि वेदी पर जलती रहे। और याजक अपने सनी के वस्त्र और अपने तन पर अपनी सनी की <clears throat> जांघियाँ पहनकर होम बलि की राख जो आग के भस्म करने से वेदी पर रह जाए उसे उठाकर वेदी के पास रखे।
तब वह अपने ये वस्त्र उतारकर दूसरे वस्त्र पहनकर राख को छावनी से बाहर किसी शुद्ध स्थान पर ले जाए। वेदी पर अग्नि जलती रहे और कभी बुझने ना पाए और याजक प्रतिदिन भोर को उस पर लकड़ियाँ जलाकर होम बलि के टुकड़ों को उसके ऊपर सजा कर धर दे और उसके ऊपर मेल बलियों की चर्बी को जलाया करे। वेदी पर आग लगाकर जलती रहे, वह कभी बुझने ना पाए।
वो आग कभी बुझने ना पाए। <clears throat> यानी कि ये जो आग कभी बुझने ना पाए, पादरी ये दर्शाता है आज के समय पर, उस समय पर आग दर्शाता था कि परमेश्वर का जो उपस्थिति है वहां पर सर्वदा है, इसीलिए वो आग कभी बुझना नहीं चाहिए था। आज हम देखते हैं कि वो आग हमारे जीवन में कभी बुझता नहीं है और वो आग दर्शाता है पवित्र आत्मा के विषय में। तो ये था ओम बलि के विषय में। और अब हम दूसरे देखते हैं, जो दूसरा जो भेंट है आ, या जो चढ़ावा था, आ, वो है जो अन्न बलि जिसे हम कहते हैं। आ, अंग्रेजी में अगर हम देखें तो उसे मिल, आ, मिल ऑफरिंग कहते हैं। और ये बलि जो रहता था, आ, ये जो भेंट जो लेकर आते थे पादरी साहब, ये जिसे हम कैसे कह सकते हैं कि जो अपनी ओर से फ्री will अंग्रेजी में ना, अपनी ओर से लेकर आते थे, जो परमेश्वर के प्रति या परमेश्वर को धन्यवाद करने के लिए लेकर आते थे कि परमेश्वर ने इस साल हमें इतना जो, आ, अन्न दिया है या आशीष को दिया है, वो अपने प्रति जो अपने ओर से लेकर, आ, जो लेकर बलि चढ़ाते थे, जिसे हम अन्न बलि कहते हैं। तो हम पढ़ते हैं लिविटिकस में, अगर हम देखते हैं पादरी दो, लिविटिकस टू वन टू अगर आप पढ़े।
जब कोई यहोवा के लिए अन्न बलि का चढ़ावा चढ़ाना चाहे तो वह मैदा चढ़ाए और उस पर तेल डालकर उसके ऊपर लोबान रखे और वह उसको हारून के पुत्रों के पास जो याजक हैं लाए और वह अन्न बलि के तेल मिले हुए मैदे में से इस तरह अपनी मुट्ठी भर कर निकाले कि सब लोबान उसमें आ जाए और याजक उन्हें स्मरण दिलाने वाले भाग के लिए वेदी पर जलाए कि यह यहोवा के लिए सुखदायक सुगंधित अन्न बलि ठहरे।
आमीन। तो यहाँ पर हम देखते हैं जो अन्न बलि के विषय में, जैसे मैंने कहा कि जो लोग अपने प्रति अपने त, अपने आप से परमेश्वर के लिए लेकर आते हैं और जो चढ़ाते हैं, आ, वो दर्शाता है परमेश्वर के जो आ, वाचा के जो लोग थे या परमेश्वर के प्रति अपने प्रेम को दिखलाते थे जो लोग थे। तो हम देखते हैं कि जो पहला जो मैदा कहता है ना, फ्लावर जिसे कहते हैं, आटा या हम कह सकते हैं, तो वो जो दर्शाता है प्रभु यीशु मसीह के जो आ, पवित्रता के विषय में आ, दर्शाता है। और उसका जो शरीर जैसे कहते हैं परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह और उसका शरीर जो है, जो कलेशिया का जो आ, आ, विषय में जो बतलाता है, सुंदरता के विषय में बतलाता है कि सुंदरता क्यों, जब पाप से क्षमा होते हैं तो सुंदरता। और दूसरा जो उसमें इस्तेमाल किया जाता है वो जो तेल जिसे हम कहते हैं, जो तेल लेकर आते हैं उसके ऊपर छोड़ा जाता है, वो दर्शाता है जो पवित्र आत्मा का अभिषेकता जो आज हम मसीह लोगों के लिए है, लेकिन उस समय नहीं था। लेकिन वो दर्शाता था कि जब वो आटा लेकर आते थे, उस पर जब तेल रखते छोड़ते थे, तेल से मलते थे, तो वो दर्शाता था कि जो परमेश्वर या प्रभु यीशु मसीह या जो पवित्र आत्मा का अभिषेकता के विषय में। फिर हम लोबान जिसे कहते हैं ना, जो महकता हुआ, जो महक जो था, जिस जो हर एक जो वस्तु जो महकता था उससे लोबान बनाकर जब लेकर आते थे तो वो बतलाता, वो दर्शाता है कि जो हम परमेश्वर की आराधना करते हैं, जो वो जो महक हमारा जो सच्चाई, जैसे यीशु मसीह ने कहा कि हमें सच्चाई और ईमानदारी से आप आत्मा से होकर परमेश्वर की उपासना करता है, तो ये जो महक था वो दर्शाता है कि किस प्रकार से हम जो परमेश्वर के प्रति महक लेकर आते थे। तो उसमें से जैसे हमने देखा कि और जो अन्न बलि लेकर आते थे, परमेश्वर का जो भाग रहता था उसको परमेश्वर को दिया जाता था, और जो बचते थे वो जो महायाजक और उसके जो पुत्र है, जो याजक थे, उनके प्रति थे। जो बचा हुआ था उन लोगों के लिए हम ये कह सकते हैं कि जो वो काम कर रहे थे वहां पर परमेश्वर के प्रति जो आ, आ, दिन और रात रहते थे आ, वो तंबू पर, उनका जो जो आ, उनका जो क्या खाने के लिए उन लोग काम नहीं करते थे बाहर, लेकिन परमेश्वर ने एक जो भाग है बलि के साथ में उन लोगों के लिए रखा था। तो हम आगे बढ़ते हैं और जो तीसरा देखते हैं मेल बलि, या हम ये कह सकते हैं कि जो शांति बलि, जो अंग्रेजी में peace offering, Leviticus three one से लेकर सिक्स तक अगर पादरी आप पढ़े।
Peace offering. जो ये मेल बलि है, पादरी कुछ इस प्रकार से कहता है कि यदि उसका चढ़ावा मेल बलि का हो और यदि वह गाय बैलों में से किसी को चढ़ाए, चाहे वह पशु नर हो या मादा, तो जो निर्दोष हो उसी को वह यहोवा के आगे चढ़ाए। और वह अपना हाथ अपने चढ़ावे के पशु के सिर पर रखे और उसको मिलाप वाले तंबू के द्वार पर बलि करे। और हारून के पुत्र जो याजक हैं वे उसके लहू को वेदी के चारों ओर छिड़के, और वह मेल बलि में से यहोवा के लिए मेल बलि ठहरे। अर्थात जिस चर्बी से अंतड़ियाँ छपी रहती है और जो चर्बी उनमें लिपटी रहती है वह भी, और दोनों गुद्दे और उनके ऊपर की चर्बी जो कमर के पास रहती है और गुद्दों समेत कलेजे के ऊपर की <clears throat> झिल्ली, इन सबों को वह अलग करे।
तब हारून के पुत्र इनको वेदी पर उस होम बलि के ऊपर जलाएँ जो उन लकड़ियों पर होगी जो आग के ऊपर हैं, कि वह कि यह यहोवा के लिए सुखदायक सुगंधित मेल बलि ठहरे। यदि यहोवा मेल बलि के लिए उसका चढ़ावा भेड़ बकरियों में से हो, तो चाहे वह नर हो या मादा, पर जो निर्दोष हो उसी को वह चढ़ाए।
जो निर्दोष हो। यहाँ पर एक चीज हम देखते हैं पादरी साहब, जो निर्दोष हो, जो निर्दोष हो।
निर्दोष,
और अगर हम देखते हैं कि आगे बढ़कर यीशु मसीह के विषय में वो निर्दोष ही था।
निर्दोष,
धर्मशास्त्र कहता है कि वो निर्दोष था, उसमें किसी तरह का पाप नहीं था और खुद उसके शब्द ही ऐसा नहीं निकला जिसे हम उसे पापी ठहरा सकते हैं। तो जैसे मैंने कहा था कि हर एक जो ये आ, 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 भेंट है या जो चढ़ावा है, बलि जो है, वो निर्दोष था और वो दर्शाता था ये यीशु मसीह के विषय में जब वो आएगा, उसका जन्म होगा और वो किस प्रकार से हमारा जो पाप लेगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो मेल बलि जो था या शांति का बलि था, ये ये दर्शाता है कि परमेश्वर ने मनुष्य को साथ में जो वार्तालाप या उसके साथ में इकट्ठे होने के लिए ये बलि के द्वारा आते थे। और ये भी हम देखते हैं कि ये बतलाता है कि जो साथ में होकर, अगर आप पूरा पढ़ेंगे, वहां पर नीचे जाएंगे, पूरा लेविटिकस थ्री पढ़ेंगे, तो वो बतलाता है कि वो जो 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 बसता था उसमें से वो महायाजक एरोन के लिए था, उनके जितना पुत्र उसके उनके परिवार के लिए था, और उनके साथ में जो ओम बलि लेकर आते थे वो परिवार के साथ में उसके साथ में भोजन प्राप्त करे। यानी कि वो दर्शाता था कि अगर एक दो लोग अगर दुश्मन रहते हैं वो साथ में कभी नहीं भोजन प्राप्त करेंगे, क्योंकि वो दुश्मन है, वो लड़ाई झगड़ा करेंगे, डर रहेंगे। लेकिन यह दर्शाता है कि परमे लोग जो थे वो परमेश्वर का दुश्मन हो गया था पाप के कारण से, लेकिन ये दर्शाता है कि अब वो दुश्मन नहीं रहा, वो साथ में हो गया, इसीलिए भोजन। अगर हम रेवलेशन थ्री ट्वेंटी में देखते हैं पादरी, तो वो दिखलाता वहां पर कहता है कि देख मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं। वहां पर दर्शाता है यदि कोई मेरा शब्द सुने सुनकर द्वार खोलेगा तो वो मेरे उसके मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूंगा और वो मेरे साथ, यानी कि मेल मिलाप होगा। मैं खटखटाता हूं दरवाजा, यीशु कहता है, अगर जो भी कोई खोलेगा साथ में हम भोजन को करेंगे। तो यहां हमें दिखलाता है पादरी कि जो खाने के विषय में, और खाने का मतलब ये है कि हम साथ में, परिवार आता है क्या करते हैं हम दौड़कर हम लेते हैं, जाकर खस्सी काट देते हैं, मुर्गी काट देते हैं, पनीर बटा बना देते हैं ना, जो मांस नहीं खाते हैं तो वो अपने तरीके से बना, लेकिन मेल मिलाप होता है।
वो एक तरह का मेल मिलाप है जिसे हम एक दूसरे के संग होकर बातचीत कर सकते हैं या कुछ भी हम जैसे शेयर कर सकते हैं। तो जब एक दो साथ होते हैं तो भी तो कुछ होता है, अकेले तो कोई अपने आप से कहेगा ही नहीं।
सही सही बात है फादर। तो हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और जो चौथा है उसे देखते हैं, और वो है पाप बलि और दोष बलि, जो हमें मिलता है लिविटिकस के किताब में फाइव वन से सिक्स लेकर आप पादरी पढ़े।
यदि कोई साक्षी होकर ऐसा पाप करे कि शपथ खिलाकर पूछने पर भी क्या तूने यह सुना अथवा जानता है, और वह बात प्रकट ना करे, तो उसको अपने अधर्म का भार उठाना पड़ेगा। अथवा यदि कोई किसी अशुद्ध वस्तु को अज्ञानता से छू ले, तो चाहे वह अशुद्ध बनैले पशु की, चाहे अशुद्ध घरेलू पशु की, चाहे अशुद्ध रेंगने वाले जीव जंतु की लोथ हो, तो वह अशुद्ध होकर दोषी ठहरेगा। अथवा यदि कोई मनुष्य किसी अशुद्ध वस्तु को अज्ञानता से छू ले, चाहे वह अशुद्ध वस्तु किसी भी प्रकार की क्यों न हो, जिससे लोग अशुद्ध हो जाते हैं, तो जब वह उस बात को जान लेगा तब वह दोषी ठहरेगा। अथवा यदि कोई बुरा या भला करने को बिना सोचे समझे शपथ खाए, चाहे किसी प्रकार की बात वह बिना सोचे विचारे शपथ खाकर कहे, तो ऐसी बात में वह दोषी उस समय ठहरेगा जब उसे मालूम हो जाएगा। और जब वह इन बातों में से किसी भी बात में दोषी हो, तब जिस विषय में उसने पाप किया हो वह उसको मान ले और वह यहोवा के सामने अपना दोष बलि ले आए, अर्थात उस पाप के कारण वह एक भेड़ या बकरी पाप बलि करने के लिए ले आए, तब याजक उस पाप के विषय उसके लिए प्रायश्चित करे।
आमीन। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो शपथ, अगर मैं वह देखता है, देखे जाता है कि किसी को आपने वादा को किया, किसी को शपथ दिया कि मैं तुम्हारे प्रति ये करूँगा, या मैं ये कह सकता हूँ कि अच्छा जब तुम्हारा कभी मदद रहेगा, कुछ जरूरत रहे, मैं तुम्हें मदद करूँगा। तो वो व्यक्ति की जब जरूरत रहता है और आता है, कहता है कि ओ मुझे जरूरत है, या कहते हैं कि अच्छा टेन डॉलर या ट्वेंटी डॉलर की जरूरत है, और आप उस वादे को पूरा नहीं करता है तो आप गुनहगार ठहरते हो। सिंपल एज that. तो क्या होता है कि ये दर्शाता है कि अभी के भी समय में कि हम कोई बात करें या किसी से आ, आ, वादा कर रहे, उससे पहले ये जान ले, जान लीजिए कि हमें वादा करना है तो उसे निभाना भी है। परमेश्वर ने अगर हम देखते हैं तो वो पाप दर्शाता था। और जैसे अगर आप अभी पढ़ेंगे जो लेविटिकस सिक्स में भी अगर हम लोग देखेंगे सिक्स से वन से, उसी तरह से वो दर्शाता है जो, आ, जो ट्रेसपास जिसे कहते हैं ना, जो आ, दोष बलि, वह दिखलाता है, वो बतलाता है पादरी उसके विषय में कि अगर आप किसी पड़े हुए वस्तु को पाप उठाते हैं, देखते हैं कि ये वस्तु है, उसे उठाते हैं और आप जानते हैं कि ये वस्तु पड़ोसी का है और उसे जब आप देते नहीं हो तो आप दोषी ठहरते हैं।
दुष्ट।
और वो कहता है कि जब आप जान लोगे उसके लिए प्रति भी आपको बल लेकर आना है ताकि आपका जो पा-, पाप है वो क्षमा हो। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं पादरी और देखते हैं जो आखिरी है वो जो नदाब और जो अ-, अभी, अबीहू का जो पाप है उसे देखेंगे तो हम कुछ कहेंगे फिर समाप्त करेंगे।
अबीहू।
आ, लेविटिकस 10 और 1 टू 2 पादरी।
तब नादाब और अबीहू नामक हारून के दो पुत्रों ने अपना अपना धूप दान लिया और उनमें आग भरी और उनमें धूप डालकर उसी ऊपरी भाग को जिसकी आज्ञा यहोवा ने नहीं दी थी यहोवा के सम्मुख उपस्थित किया। तब यहोवा के सम्मुख से आग निकली और उन दोनों को भस्म कर दिया और वे यहोवा के सामने मर गए।
मर गए। यहाँ पर हमें क्या सीख मिलता है, हमें भी मिला और इज़राइल के लोग को भी देखते हैं कि उन लोगों को भी एक सीख मिला कि परमेश्वर के सामने हम अपने तरीके से नहीं आ सकते हैं। सी, परमेश्वर के सामने उस समय पादरी साहब बिना लहू के नहीं जा सकते थे, या अगर आप लहू लेकर जाते हो तो परमेश्वर ये भी कहा था कि किस समय पर मेरे सामने आना, ऐसे नहीं कि जब हम चाहते हैं तब हम उसके पास आ सकते हैं, उन लोगों के लिए था। और जब एरोन का जो दो पुत्र था उसे हम देखते हैं कि उस, उन, उन लोगों ने ठीक समझा पादरी कि चलो आज हम लोग ओम बलि लेकर चली जाए, और वो लोग, और वो लोग के जो दिख-, दर्शाते थे कि वो अपने जो, आ, जो, जो आग था वो भेंट का आग होना चाहिए, वहां पर आग होना चाहिए, ये दर्शाता था कि, और जैसे हमने शुरू में कहा था कि ये जो आग है कभी बुझना नहीं चाहिए। तो जब हम पढ़ते थे तो द-, दर्शाता जो कमेंट्री लोग जो कहते हैं कि वो ये भी हो सकता था कि जो इन लोगों को देखना था कि आग बुझे नहीं, वो आग बुझ भी गया था और वो लोग अपने तरीके से आग फिर बुझ-, अ, बढ़ाना चाहते थे। लेकिन जब पहला जो आग जो था, जो इस-, शुरुआत हुआ था पादरी, वो परमेश्वर की महिमा के द्वारा शुरुआत हुआ था। यानी कि जो वेदी बना दिया गया था, जो ओम ब-, जो बलि था उस पर सब मांस रख दिया गया था और परमेश्वर अपने महिमा के द्वारा आग को बढ़ाया था वहां। और परमेश्वर ने कहा था कि ये आग बुझना नहीं चाहिए, यानी कि लकड़ी रखना चाहिए सब समय। लेकिन जब बुझ गया, ये अपने तरीके से आ गया और क्या हुआ, उन लोगों को दंड मिला। यानी हम ये कह सकते हैं कि परमेश्वर के विरोध में जाना है, इसका मतलब ये पाप है और पाप का मजदूरी मौत रहता है और वो लोग मौत को प्राप्त किया। तो इज़राइल ने ये भी एक सीख सीखा कि हम अपने तरीके से परमेश्वर के पास नहीं आ सकते हैं, लेकिन परमेश्वर केवल सिर्फ परमेश्वर के तरीके से ही हम परमेश्वर के पास आ सकते हैं। आज हम लोग भी परमेश्वर के पास नहीं जा सकते हैं, इसलिए यीशु ने कहा कि मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता से नहीं मिल सकता है।
मैं
यानी कि बिना प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा पादरी हम परमेश्वर के सामने नहीं जा सकते हैं। और, और जब हम देखते हैं कि इब्रानियों की किताब में कहता है कि हम याओ के या दृढ़ता के साथ में परमेश्वर के उपस्थिति में आ सकते हैं, उसके अनुग्रह को पा सकते हैं, उसके दया को पा सकते हैं, लेकिन कैसे?
प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा।
यीशु मसीह के लहू के द्वारा।
हम ये नहीं कह सकते हैं अभी अगर शायद हम यीशु मसीह को नहीं अपनाए, हम कहें, हम कहें ना हम परमेश्वर के पास जा सकते हैं, वो पाप है, वो परमेश्वर के तुम कभी नहीं जा, कोई नहीं जा सकते। इसीलिए परमेश्वर ने जिस प्रकार से बतलाया उसी प्रकार से हमें जाना है। उस समय भी आज भी परमेश्वर के सामने अगर हमें जाना है तो सिर्फ यीशु मसीह के लहू के द्वारा। पादरी
सही है पादरी, ये जैसे आपने यहाँ कहा कि हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारा जो मार्ग है वो सिर्फ मसीह ही के द्वारा चलता है।
हम्म, चलता है, सही है।
हम किसी भी मार्ग पर अगर जाना चाहते हैं तो हमें, हमें ये जानना है कि सबसे पहले हमें अपने मसीहा का जो नाम है उसको लेना है, उसको धन्यवाद देना है। उसी ही के द्वारा हम सही रास्ते पर जा सकते हैं, जो मार्ग है सत्य का मार्ग। अगर हम जैसे हम इस अभी आपने कहा कि आ, जो यहोवा परमेश्वर का आज्ञा है उससे ना मानने से क्या दंड मिलता है, तो हम ये जानते हुए भी अगर हम वही करें जो परमेश्वर नहीं चाहता है, जो उसकी जो विधि विधान है, जो कुछ ऐसे हम कहते हैं उसमें नहीं है, और हम उसके खिलाफ कुछ करते हैं जो हमें नहीं करना है, तो ये भी तो जानना है कि वो जो दंड है हमें मिलेगा। और जब हमें परमेश्वर जो कुछ भी दंड है अगर हमें उस समय मिलता है तो फिर हम, हमें ये भी जानना है कि हम परमेश्वर को क्यों दोष दें। दोष तो हमारा है, हम जानते थे कि हमें इस रास्ते पर नहीं जाना है, लेकिन हम उसी द्वार पर जाते हैं, उसी रास्ते पर जाते हैं। और जब हमें चोट लगती है, हम गिरते हैं, तो हम दोष किसे देते हैं? परमेश्वर को देते हैं, लेकिन दोष तो खुद हमारा है। तो उसी तरह से हमें हर एक जो विधि का है इस, इस पुस्तक के में हमें हर एक विधि को पालन करना बहुत ही ज़रूरी है पादरी, क्योंकि आ, जैसे लिखा भी है निर्गमन में, वाचा की व्यवस्था वास्तव में लागू होने से पहले लोगों ने सबसे पहले इसकी पुष्टि की। परमेश्वर ने व्यवस्था को अमौखिक रूप से मूसा को दिया, जिसने इसे लोगों को दिया जिन्होंने कहा, जो कुछ यहोवा ने कहा है वह सब हम करेंगे और उसकी आज्ञा मानेंगे। तो ये जो मूसा का जो ये, ये वचन है, ये किस तरह से समझाता है अपने लोगों को कि यहोवा का जो, जो यहोवा ने कहा है उसके जो हर एक वचन है, अगर हम मानेंगे और उसके रास्ते पर चलेंगे तो उसमें हमारे लिए हर एक जगह हमारी लाभ ही होगी। ऐसा ही है कि हम हर एक जगह हमें आज भी जानना चाहिए कि परमेश्वर की आज्ञा का हर समय हमें पालन करना बहुत ज़रूरी है, चाहे हम कलीसिया में हो और या बाहर भी हम कुछ भी करें, लेकिन ये हमें जानना है कि हम परमेश्वर के छावनी में हैं और वही हमें बचाने वाला है।
आमीन। सही है पादरी साहब। और जैसे हमने देखा है और हम ये विश्वास करते हैं कि बहुत से चीज को हम लोग सीखा है कि परमेश्वर जो हमारा पवित्र परमेश्वर है, और जैसे मैंने कहा कि वो कल भी पवित्र था शुरुआत से, आज भी पवित्र है और आने वाला कल में भी वो परमेश्वर पवित्र है। और वो चाहता है कि उसके जो लोग हैं वो पवित्रता में अपने जीवन को व्यतीत करे। जिस प्रकार से परमेश्वर ने बतलाया कि उसके सामने हमें आना है, उस प्रकार से हम सामने आते हैं। सी जब, जब हम देखते हैं कि जो लोग थे उस समय इज़राइल के लोग थे, उन लोगों को मध्यस्थ की जरूरत रहता था कि परमेश्वर के, अ, जो, अ, ओम, अ, जो तंबू था मेल मिलाप का, उस तंबू या जो होली ऑफ होली कहते हैं, वहां जाने के लिए आज भी हमें एक मध्यस्थ की जरूरत है, और वो है प्रभु यीशु मसीह जो मध्यस्थ है। और वो हमारे, हमारे लिए स-, सर्वदा हर एक दिन परमेश्वर के दाहिने ओर बैठा है और हमारे विषय में वो प्रार्थना करता है या हमें हमारे विषय में या हमारे, हमें दर्शाता है वहां पर। तो यहीं पर हम समाप्त करते हैं और अगले मिलने तक ये याद रखना कि प्रभु यीशु मसीह प्रभु है और हम प्रार्थना को कर कर समाप्त करें। दयावंत परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं आपके लोगों को लिए जिसे आपने चुना और आपने बचाया है, करोड़ों में से निकाल कर आपने बचाया है और अपने आत्मा को दिया है, और प्रभु यीशु मसीह के द्वारा आप सभी को ढाक के रखा है और बचा के रखता है। यीशु के पवित्र नाम से आमीन।
मैं।
आपने प्रभु यीशु मसीह का वचन सुना है और प्रभु यीशु मसीह ये भी कहता है कि मार्ग सत्य जीवन मैं हूं, बिना मेरे द्वारा आप पिता के पास नहीं जा सकते हो या पिता से मिल नहीं सकते हो। तो प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में आप ग्रहण करना चाहते हो, उसको अपने जीवन में लेना चाहते हो ताकि आप उद्धार पा सकते हो। क्योंकि यह भी कहता है वचन कि जब आप अपने मुख से कहते हो कि प्रभु यीशु मसीह, परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह को जिलाया है और अपने हृदय में इन बातों को विश्वास करते हो तो आप उद्धार को पाते हो। तो अगर आप अपने जीवन को प्रभु यीशु मसीह के देना चाहते हो और पवित्र आत्मा को अपने जीवन में लेना चाहते हो तो मेरे बाद में इस प्रार्थना को आप कीजिए। कहिए, स्वर्ग पिता, मैं विश्वास करता हूं यीशु मसीह प्रभु है, जो क्रूस पर अपना प्राण दे दिया और पिता आपने तीसरे दिन बाद उसे फिर से जिलाया है, मुझे पाप से क्षमा करने के लिए। प्रभु यीशु मसीह, मैं आपको अपना जीवन का प्रभु बनाता हूं। आज से मैं आपके मार्ग में चलूंगा, आज से मैं आपके सेवा करूंगा। मैं प्रार्थना करता हूं कि मुझे पवित्र आत्मा से भर दीजिए, जो मेरे जीवन के हर एक दिन को आपके मार्ग में चलाएगा। यीशु मसीह के नाम से मैं यह प्रार्थना करता हूं, आमेन। अगर आपने इस प्रार्थना को किया है पहली बार तो जरूर आप हमें संपर्क कीजिए ताकि हम आपको वचन जीवन में आगे बढ़ने के लिए सिखला सके। और आपको हम धन्यवाद देना चाहते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए आज। और अगले मिलने तक ये याद रखना कि स्वर्ग पिता जो विश्वास योग्य है वो आपसे प्रेम रखता है, प्रभु यीशु मसीह भी जो विश्वास योग्य है वो आपसे प्रेम रखता है। यहाँ JCLM में हम लोग आपसे प्रेम रखते हैं, आपके लिए प्रार्थना करते हैं और यीशु मसीह ही प्रभु है। Bye bye.
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry.